जहिन प्यारे सातियों स्वागत है आप सभी काउतकर्श अकेडमी खिलचिपूर के ऑनलाइन प्लेटफों में CRPF ट्रेटस में एक्जाम 2023 के लिए वेरी मोस्ट और इंपोर्टेंट मैथ के क्योश्चन इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे प्रिवियस एर प्रेशन पत्र पर आजाज ये सारे क्योश्चन लिए गए गए बिल्कुल शौट ट्रिक की मदर से बिल्कुल आसान सा सॉलूशन इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे इस प्रकार के वीडियो का आज हमारा 27 पार्ट है इस से पहले हमारे 26 पार्ट कंप्रिट हो चुके यदि आप लोगों ने वो नहीं देखे तो उन्हें भी आप लोग देख ले इसी प्रकार के पेपर में आप लोगों को क्योश्चन देखने को मिलेंगे यदि आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको सभी वीडियो का नोटिपिकेशन मिल पाएगा आज का पहला क्योश्चन आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है एक संभाहो त्रिबूच का छेतरफल आप लोगों को दिया गया है त्रिबूच की परीदी निकाले तो आपको मैं बता दू यहाँ पर आपको संभाहो त्रिबूच के छेतरफल का यहाँ पर फॉर्मूला यूज करना है और संभावत रिबूच का जो छेतरफल का फॉर्मूला होता है रूट के अंदर तीन बटे चार रूट तीन बटे चार गुना एकी पावर दो ये संभावत रिबूच के छेतरफल का फॉर्मूला है इसमें आप क्या करोगे संभाव त्रिभूच के छेतरफल का मान अपने को दिया गया है नो रूट तीन, यहां पर यूच करेंगे छेतरफल की जगे और बराबर में, यह मान अपन इसके बराबर हो जाएगा यह रूट तीन बटे चार, गुणा एकी पावर दो अब हम क्या करेंगे यहांसे हम एकी पावर दो को यही रख लेंगे बाकी वैल्यू को इधर भेज देंगे तो हमारे पास कितना है? नो रूड तीन है और गुने का रूड तीन इधर आएगा तो यह भाग में चला जाएगा भाग में रूट तीन हो जाएगा और भाग का चार इदर जाएगा तो गुणे में चला जाएगा और बराबर के इदर क्या बज़ जाएगा एक ही पावर दो बज़ जाएगा अब सिंपली है रूट तीन से रूट तीन कट हो जाएगा अब क्या करेंगे हम A का मान यहां से नकालेंगे तो A बराबर यहां पर यह वर्ग हटेगा A का तो इदर दूसरी साइड करनी लग जाएगा तो यहां पर करनी 9 और गुणा 4 पर करनी लग जाएगा 4 तो 9 गुणा 4 नो चुक्शहतीस होता है और 36 किसका वर्ग होता है छे का तो जब वर्गमूल हटेगा 36 का तो 6 आजाएगा और 6 क्या आजाएगा इस त्रिबूज की एक भुजा का मान आजाएगा 6 क्योशन में हमसे पूचा गया इसकी परीदी प्यारे साथ यो परीदी का मतलब ये होता है कि परीमाप होता है परीदी या परीमाप एक ही चीज होता है तो परीमाप किसी भी त्रिबूज का किसी भी आकरती का यदि आपको निकालना है तो उसकी सभी भुजाओं का यो यानि त्रिबूज का परीमाप जो होता है तीन गुणा भुजा बनलब तीनों भुजाओं का योग करेंगे तो एक भुजा का मान छे हैं और तीनों भुजाओं का योग लाना है छे का गुणा तीन से करेंगे तो संभाव त्रिबूच का परिमाफ हो जाएगा छेतरी अठारा, अठारा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ओप्शन नमबर एक में आपको दिखाई दे रहा है अगले क्योशन के अदि बात की जाए, क्योशन नमबर दो क्योशन नमबर दो में लिखा कि एक संभाव त्रिबूच का छेतरफल पच्चिस रूड तीन सेंटी मिटर स्क्वेर हैं, तो अंतात रिज्जा और परीत रिज्जा का अनुपाद बताओ, मतलब फिर से छेतरफल का मान अपने को दिया इसका मतलब पिछले क्योशन के जैसे हम इसकी भी भूजा निकाल लेंगे यहनि पच्चिस रूड तीन के बराबर हमें क्योशन में दिया हैं, हम जानते हैं कि संभावत रिबूच का छेतरफल होता है, रूड तीन बटे चार गुणा, एकी पावर दो तो हमें रूड तीन बटे चार गुणा, एकी पावर दो का मान देगा और यहां पर चार भाग सीदर जाएगा गुणे में पच्चीस का गुणा चार से होगा तो पच्चीस चुको सो इस प्रकार यहां भी हम क्या करेंगा कि एका मान निकाल लेंगे और एका मान लाने के लिए वर्ग हटेगा एकी पावर दो तो इदर करणी के अंदर सो जाएगा और करणी सो किसका वर्ग होता है दसका वर्ग सो हता है इस प्रकार हमारे पास एका मान कितना आया दस आया क्योशन में बात कर रहा है कि एक तो संभावत रिबूज की अंता तरिज्जा और दूसरी यहां पर क्योशन में बोला गया परी तरिज्जा तो यह दोनो मैंत से यहां पर परीत室 रिज्जा लाना है तो संभाव थृूज की परीत Рिज्जा का जो मान होता है एpseंपनी तीन होता है बस यहां पर वैल्यू पूट कर देंगे और रेशो बना लेंगे तो हमारा अंसर आजाएगा। एकामान हमें क्योश्चन में मिल चुका है दस और बटे में हम क्या लिखेंगे दो, करनी, तिन, और इसी प्रकार रेशो बनाएगे, यानी अनुपात हो जाएगा। फिर से एक बटे, करनी, तिन मतलब एकामान दस हैं, उपात आएगा एक ratio दो आएगा जो आपको option नमबर 3 इसमें दिखाई दे रहा हैं अगले क्योशन के अदि बात की जाए क्योशन नमबर 3 तो क्योशन नमबर 3 वेरी मौस्ट और इकायंग बताओ तो प्यारे साथियो इकायंग आपको निकालना आना चाहिए यदि कोई भी आधार अगर उसका इकायंग 4 है और यदि उसकी घात यदि सम संक्या होती है तो हमेशा इकायंग 6 बनता है और उसके बाद यहां पर प्लस का चिन्ने प्लस लगाओ इसी प्रकार दूसरा वाला आधार चेक करो इसका आधार का इकायंग 5 है तो घात चाहे कुछ भी हो इकायंग हमेशा 5 ही आएगा इस प्रकार प्लस है फिर से प्लस लगाओ यदि किसी आधार का इकायंग 6 है तो घात चाहे कुछ भी हो हमेशा इकायंग 6 ही बनेगा तो इन सभी को को जोड़ लो सब दूर के तो 6, 5, 11, 11 में 6 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 17 और 17 में इकायंग कितना बनेगा 7 तो इस क्योशन का जो इकायंग काएगा 7 और उप्शन नमबर 3 बिल्कुल करेक्ट अंसर हो जाएगा अगले क्योशन के यदि की जाएक कौושन नमबर 4 की और इस काम को वाई 30 दिनों में पूरा करता है और जेड़ इसे पूरा करने में 4 दिन लेता है यदि वे एक साथ काम करेतो इस काम के लिए उनको 39 सो रुपई ये प्राफ्ट करेतो वाई कितनी दिंदिनाशी प्राफ्ट करेगा तो दिया है क्योशन में एक से किसी काम को दो दिन में कर सकता है फिर आगे बोला गया कि वाई इसी काम को तीन दिन में पूरा कर सकता है आगे बोला गया कि जेड इसी काम को चार दिन में पूरा कर सकता है आप क्या करो पहले टोटल वर्क निकाल लो टोटल वर्क लाने के लि मजब समय का EELSEM लिया तो उनका टोटल वर्क आया अब क्या करो कारी शम्ता निकालो तो कारी शम्ता बराबर हो जाएगी यहां पर दोका भाग बारा में देंगे छे बार कटेगा और तीन चुक बारा चार आजएगा चार तिया बारा तीन आजएगा तो कारीश हमता कितने अनुपात आ गई X की कारीश हमता 6 है Y की कारीश हमता 4 है और Z की कारीश हमता 3 है तो याद रखना ये 4900 रुपया इनके हिस्सों में बाटना है तो याद रखना ये पेशा हमेशा जो मजदूरी होती है काम के लिए वो हमेशा कारी शम्ता के अनुपात में बढ़ती है तो ये तीनों का योग 49 सो हैं तो कारी शम्ता का भी योग कर लो तो यहां पर 6 में 4 जोड़ा 10 10 में 3 जोड़ेंगे 13 मतब 13 रेशो का मान 49 तो एक रेशो का मान लाने के लिए 49 सो में 13 का भाग लगाओ 13 रेशो का मान 300 आएगा कोचन में पूछा गया य की धन्राशी बताओ कितना मिलेगा तो जो एक रेशो का मान आया इसका गुणा आप क्या करो य की कारी शम्ता से कर दो मतलब 4 से तो 300 का गुणा 4 से करेंगे 300 चोको होता है 12 cents और 1200 आप लोगों को नमबर दो में मिल जाएगा अगला क्योशन है क्योशन नमबर पांच वेरी मॉस्ट और इंपोर्डेंट क्योशन है क्योशन नमबर पांच में लिखा एक रसोया ने पांच सही एक बटे छे किलोग्राम आलू तीन सही पांच बटे बारा किलोग्राम टमाटर एवं एक सही प 5 सही 5 बटे 6 में जोडना है 3 सही 5 बटे बारा फिर इसमें आप लोगों को जोडना है 1 सही 5 बटे नो 1 सही 5 बटे नो तो अब इन मिश्र भिन्नो को यदि आप लोग जोडना चाहो तो क्या करो जो ये पूर्ण पूर्ण संक्या हैं आपको दिखाई दे रहे हैं इनको साइड में जोड़ लो यानि कि पांच में पहले हम तीन को जोड़ेंगे और फिर एक को जोड़ेंगे और यहां पर कोस्टक बंद और यहां पर हमेशा प्लस लगाओ और यहां पर अब जो भिन्ने भिन्ने आपको दिखाई दे रही है इनको अलग से जोड़ लो तो यहां पर आप क्या करो डाइरेक्ट छे का बारा का और नो का एलसियम ले लो तो इनका एलसियम आएगा जोडने के लिए 36 अब हम छे का बाग 36 में लगाएंगे छे वार जाएगा और छे का गुणा एक से करेंगे तो छे आएगा और प्लस हो जाएगा बारतिया 36 होता और तीन का गुणा पाँच से करेंगे पंदरा हो जाएगा इस प्रकार यहां पर 9 का भाग भी 36 में देंगे 9 चुको 36 और 4 का गुणा 5 से करेंगे तो 54 हो जाएगा 20 Simply क्या गरो 5, 3, 8 और 1, 9 हो जाएगा इधर आगे यह प्लस अब यहां पर इधर आया हमारे पास 36 अब उपर वाली value जोडेंगे यानि 20 में हम 15 को जोडेंगे तो 35 हो जाएगा और 35 में हम लोग 6 को जोडेंगे तो 47 बनेगा 47 बटे 36 अब Simply क्या करना है 9 प्लस तो हमारा आज चुका है और यहां पर 36 का भाग 47 में जाएगा तो एक बार पूरा पूरा भाग जाएगा और जो सेस पल बचेगा कितना 41 में से 36 चला जाए तो 5 बचेगा और बटे में पूरा 36 को लिखेंगे तो यह सारा एडिशन हो जाएगा 9 में एक जोड़ा 10 और यहां पर सही बटा लगाएंगे 5 बटे 36 ऐसा ही लिखेंगे तो 10 सही 5 बटे 36 टोटल खरीदी गई सबजीयों की मात्रा होगी जो ओफशन नमबर एक में आप लोगों को दिखाई दे रहा हैं क्योशन नमबर 6 हमारे पास लिखा है 40 आदमी एक काम को 15 दिनों में पूरा कर सकते हैं उनके काम करने के 3 दिन बाद 20 और आदमी उनके साथ जुड जाते हैं पूरा काम कितने दिनों में समापत हो जाएगा तो इसे करने के लिए क्या दिया है क्योशन में 40 आदमी एक काम को 15 दिन में कर सकते हैं तो आप क्या करो 40 आदमी का एक दिन का काम निकालो 40 आदमी का कितना हो जाएगा तो आप कहोगे कि एक दिन का काम एक बटे पंद्रा हो जाएगा अब यहां क्योशन ने ये बोला कि उन्होंने क्या करा तीन दिन तक काम कर लिया तो इन चालिस आदमियों का क्या करेंगे हम तीन दिन का काम निकाल लेंगे तो तीन दिन का काम यहां पर कितना हो जाएगा जो एक दिन का काम है एक बटे पंदरा अगर हम इसमें गुणा करें तो इन चालिस आदमियों का तीन दिन का काम हो जाएगा तीन का गुणा करने पर तीने कम तीने पंज पंद्रा यानि कि तीन दिन में ये एक बटे पांच काम कर देंगे चालिस आदमियों ने तीन दिन में एक बटे पांच काम किया तो यह एक सिंपल सा जो फॉर्मूला होता M1, D1 वाला उसे यूज़ कर लो M1, D1 बटे में होता है W1 और बराबर ये फॉर्मूला यूज़ करो कि M2 और उसके बाद D2 और बटे में अजाएगा W2 तो इसका मतलब M1 का मान अपने को दिया है क्योशन में कितना 40 और D1 यानि कितने दिन में इन्होंने काम किया तो तीन दिन में इन्होंने काम किया और W1 की जगे वर्क लिकेंगे काम तो वर्क कितना किया इन्होंने 1 बटे 5 काम किया अब इसी प्रकार क्या करेंगे हम M2 का मान बाद वाले में तो क्योशन ने ये बोला कि 3 दिन बाद 20 और आदमी अजाएंगे तो टोटल 40 आदमी थे अब 40 आदमीों में यदी 20 आदमी और आजाएंगे तो कितने आदमी हो जाएंगे 60 तो ये 60 क्या हो जाएगा M2 का मान हो जाएगा 60 और 60 आदमी D2 मतलब दिनों की संक्या हमसे पूचिए D2 और बटे में W2, W2 की जगे एक बटे पांच काम हो गया तो एक काम करो यहां से सेस काम को निकाल लो तो सेस काम और कितना बच जाएगा तो एक काम में से हम माइनस करेंगे एक बटे पांच को तो पांचे कम पांच पांच में से गया तो चार बटे पांच काम और बचेगा ये करना है साथ आदमियों को तो इनके नीचे इनका काम लिखेंगे चार बटे पांच अब ये पांच से पांच कैंसल आउट हो जाएगा और यहां पर चार का भाग यदि आप साथ में लगाओगे तो पंद्रा बार कट हो जाएगा अब सिंपली क्या करो डी टू को यही रखो और इसके निकट वर्ती वैल्यू इधर भेजेंगे गुणा का पंद्रा तो इधर भाग में चला जाएगा मतलब इधर लिखा है चालिस गुणा तीन और बटे में आजाएगा कितना पंद्रा अब पंद्रा में तीन का भाग लगाओ तो पंच बार में और पंच का भाग चालिस में लगाएंगे पाना आठे चालिस आज तो डी टू का मतलब दिनों की संक्या कितने दिन में कर लेंगे वो बचे हुए काम को तो याद रखना आठ दिन में कर लेंगे लेकिन क्योशन ने ये नहीं पूछा आठ हमें लगा कर नहीं आना क्योशन ने पूछा पूरा काम कितने दिन में खतम होगा तो पूरा काम खतम होने में देखो यहां पर शुरू में क्या एक बटे पांच को खतम होने में कितना टाइम लगा था तीन दिन और फिर आगे कितना टाइम लगा आठ दिन तो आठ में तीन दिन को हमें जोड़ना परेगा तब जाकर पूरा काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा ग्यारा दिन में जो ओफशन नमबर तीन में आपको दिखाई दे रहा है अगले क्योशन के अदि बात की जाए क्योशन नमबर सेवन तो वेरी मॉस्ट और इंपोर्टेंट क्योशन है क्योशन नमबर सेवन में लिखा है कि अठातर हजार रुपे का छे सही दो बटे तीन प्रतीशत प्रती वर्ष की दर से नो महा का साधरन ब्याज गयात करना है तो सिंपली इस क्योशन को सौल्व करने के लिए आप क्या करो साधरन ब्याज का फॉर्मूला लगाओ साधरन ब्याज बराबर जो होता है मुल्धन गुणा में दर और गुणा में समय ये होता है साधरन ब्याज का फॉर्मूला और बटे में क्या करो सो करो तो साधरन ब्याज आ जाता है तो साधरन ब्याज तो अपने को लाना है तो साधरन ब्याज बराबर मुल्धन की जगे हम लोग कितना लिखेंगे जो क्योशन में दिया हैं 78,000 और उसके बाद में हमें दर दिया है दर जो दिया 6 सही 2 बटे 3 प्रतीशत दिया तो ये सही बटे से इसको बटे में कनवर्ट करेंगे 3 छंग 18, 18 में 2 जोड़ा तो 20 और 20 बटे 3 प्रतीशत दर रखेंगे तो यहां पर हम लिखेंगे 20 और बटे में कितना तीन प्रतीशत और गुणा में समय दिया है नो महा और नो महा को हम क्या करेंगे नो महा को बारा का भाग लगाएंगे जिस से ये वर्षी में कनवर्ट हो जाएगा और गुणा में एक बटे सो यानि बटे में 100 करते हैं तो यह 100 यहां पर, गुणा में एक बटे 100 लिखेंगे, यहां पर क्या करेंगे, दो 0 से यह 2 0 कट हो जाएगा, और 3 का भाग इस 9 में देंगे, 3 बार कटेगा, 3 से 12 को काटेंगे, 4 बार कटेगा, 4 का भाग 20 में जाएगा, 5 बार, अब सिंपली हमारे पास क्या बचा, तो हमारे पास बचा, 780 और गुणा में 5, इनका गुणा करेंगे, 5 का गुणा जीरो में करेंगे, 0 पाने आटे 40 की, 0 केरी 4, 5 साथे 354 हो जाएगा, 49, यानि कि जो साधारन ब्याज बनेगा, 9 मा का, 78,000 रुपे का, 49,000 रुपिया, जो ओफशन नमबर 1 मे आपको करेक्ट आंसर दिखाई दे रहा है, अगले क्योशन के यदि बात की जाए, क्योशन नमबर 8, 8 नमबर 1 वस्तु का अंकित मुल्य हमें दिया गया है, यदि दुकान दार ने 14 सही 2 बटे 7 प्रतिशत और 12 सही 1 बटे 2 प्रतिशत की छूट देता है, तब 2 क्रमीक छू डिसकाउंट दिखाई दे रहा है, इस फ्रेक्शन में बदल लो, साथ 14 साथ 98 और 98 में 2 जोडेंगे तो कितना हो जाएगा 100 और 100 बटे कितना 7 और परसेंड को हटाएंगे तो गुणा में 1 बटे 100 आएगा, और इसका जो फ्रेक्शन बनेगा, 2 0 से 2 0 कटकर 1 बटे 7 बनेगा तो ये जो बटे वाली वेल्यू रहेगी इस फ्रेक्शन में, MRP रहेगा और उपर वाला मान छूट रहेगा, तो 7 अंकित मुली पर 1 यूनिट की छूट दी जाए, तो विक्रे मुली का अनुपात क्या बनेगा, 6 बटे 7, मतलब नीचे वाले में से उपर वाला घटाओ, त तो बारदुनी 24 और एक जोड़ा तो कितना 25, और 25 बटे कितना हो जाएगा 2, प्रतिशत का मतलब गुणा में 1 बटे 100 करेंगे, तो यहाँ पर 25 है कम 25, 25 चुको 100, और यहाँ पर उपर में 1 बच्चा और नीचे, चारदुनी 8 हो जाएगा, 8 MRP पर एक यूनिट का डिसकाउ रहेगा, तो कितने में बेचा जाएगा, 7 बटे 8 में, अब क्या करो जो आपको अंकित मुल्य दिया है, 56 रुपया, इसका पहले तो आप निकालो 6 बटे 7, और फिर निकालो इस 56 का 7 बटे 8, तो आपके पास डाइरेक्ट इस वस्तू का विक्रे मुल्य निकल कर आ जाएगा दो डिसकाउंट के बद विक्रे मुल्य निकल जाएगा, 7 से 7 कटा, 8 का भाग 56 में देंगे, 7 चपन, और यहाँ पर 7 गुना 6 करेंगे, 7 चंग 42, तो 42 इसका सही जवाब है जो आप्शन नमबर 1 में आपको दिखाई दे रहा हैं, अगला क्योशन है क्योशन नमबर 9, जैस भाग 18 प्रतिशत लाब पर बेचता हैं, उसे कुल मिलाकर 14 प्रतिशत लाब होता हैं, तो 18 प्रतिशत लाब पर बेची गई मातला बताओ, तो यहाँ पर आप क्या करो, पहला हिस्सा और दूसरा हिस्सा, इसमें मिश्रन विदी का हम यूस करेंगे, पहले का लाब का प्रतिशत दिया, 8 प्रतिशत लिखा, और दूसरा लाब का प्रतिशत दिया, 18 प्रतिशत, और दोनों हिस्सों पर जो लाब हुआ, बीच में लिखा जाएगा, 14 प्रतिशत, यह मिश्रन विदी होती है, बड़े में से छोटा हो, और इधर बड़े में से छोटा हो, तो और दो तिया छे तो ये जो हमारे पास दो रेशो तीन का मान बना ये दो रेशो तीन ये quantity का रेशो बनेगा तो quantity का रेशो हैं दो रेशो तीन अब क्या करो कि टोटल एक हजार किलोग्राम चीनी था ये दो हिस्सों का योग है एक हजार किलोग्राम तो यहां पर रेशो का भ दो सो आजाएगा क्योशन ने पूछाए कि 18 प्रतिशत लाब पर कितनी चीनी बेची गई तो याद रखना 18 प्रतिशत की क्वांटिटी का रेशो कितना है तीन यूनिट तो जो एक रेशो का मान आया 200 इसका गुणा तीन से करेंगे तो तीन यूनिट का वेल्यू आजाएग कि पुस्तकाले में गणीद भोती की और रसाइन विज्ञान की पुस्तकों की संख्या का अनुपात दिया है इन पुस्तकों को क्रमशा 10 प्रतिशत 5 प्रतिशत और 5 प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताओं है संख्या में व्रद्दी के बाद पुस्तकों की संख्या का न यूनिट था, आठ यूनिट में व्रद्दी हुई 10% की, तो ये 100% था, 10% बढ़ाने के लिए 110% निकालो, डाइरेक्ट 8 का, और 5 यूनिट को 5% बढ़ाना है, तो 5 का डाइरेक्ट 105% निकालो, और 9 को अपने को 5% तक बढ़ाना है, तो 9 का भी 105% निकालो, तो ये हमारे पास नए रेशो बन जाएगा, तो यहाँपर क्या करो, यह सो से सो सारे कट कर допूष, यह सो से सो कट जाएगे यहाँपर बटे वाले, अब पाँच का भाग लगाओ, तो यहाँपर पाँदूनी दस, और एक बचा, तो यहाँपर फिर से 10 हो गया, और फिर से पांदुनी 10, पांच का बाग इदर देंगे, पांदुनी 10, पांच एकम 5, पांच इदर कटेगा, पांदुनी 10 और पांच एकम 5, इनका गुना करो, आरदुनी 16 का चेक केरी वन, आरदुनी 16 और एक 17, तो 116 अनुपाद, पांच एकम 5 हो जाएगा, और पांदुन दस हो जाएगा यानि एक सो पाँच फिर से रेशो बनाएंगे नोए कम नो और नो दुनी अठारा एक सो नेवा सी आएगा तो याद रखना ये वरद्धी करने के बाद जो आया ये नया रेशो आया जो ऐसा आप लोगों को आफशन नंबर तीन इसका बिल्कुल करेक्ट आं क्योशन आपके कवर हो जाएंगे एक भी क्योशन आपकी एक्जामिस से बाहर नहीं आएगा तो पूरे सेशन को प्रती दिन जरूर आप लोग देखा करें और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर यदि पहली बार आए चैनल को सब्स